राधे राधे जैश्री कृष्णा वेलकम बेक तो माई यूट्यूब चैनल पृती माहेश्वरी और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है और देखे आज मैं आपके लिए एक और खुबसूरत जो है ड्रेस का डिजाइन लेकर आए हूँ फ्लावर पैटर्न में ही है लेकिं बिल्कुल ढिफरेंट फ्लावर है जो वी तक हमने बनाये उन से बिल्कुल अलग है कलर जो है परपल है डाक परपल है और ओफवाइट है साथ में कैमरा कैसा कैच कर रहा है इस कलर को मैं अभी समझ नहीं पा रही हूँ लेकिन बहुत खुबसुरत कलर है और आप खुद भी वेजन कर सकते कि परपल और ओफवाइट का जो कॉंबिनेशन है वो कितना प्यारा लगता है और इस ड्रेस को आप किसी भी साइज में बना सकते हैं क्योंकि मैंने यह जो कलियो वाला घेरा बनाया है इसकी मैंने दो वीडियो अपलोड करी है जीरो से लेके दस नमबर तक के लड़ो गोपाल की और एक करी है बारा नमबर से लेके किसी भी साइज में 20 इस जितना ही बड़ा साइज हो तो दोनों साइज में आप जो है इस गेरे को कैसे बना सकते हैं उसका लिंक डिस्क्रिप वीडियो डिजाइं जो है कैसे लगते है और जिस जिसने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं कि है जो से वीडियो से वीडियो बास करें और सभी से रिकव्यसट चलिए देखते हैं कि हमें इस खूबशुरा सी dres को जो है कैसे बना कर complete करना है तो यहां पर इस dres के लिए सबसे पहले तो हम देखेंगे कि हमने जो flower Liane बनाकर complete किया है यह हमने कैसे बनाया है तो यहां पर देखिए सबसे पहले हमें अपने धागे को इस तरह से connect करना होगा connect करने के बाद यहां पर हम एक दो तीन चार पार छे साथ इस तरह से साथ चेंड ली है क्योंकि मैंने 8 पत्यों का यह flower बनाया है अगर आप 10 पत्यों का बारा पत्यों का बना रहे हैं तो उसी हिसाफ से chain कम कर ले हो और अगर आप छोटे लड़को पाल के लिए बना रहे हैं तो इनी chain को कम कर दे तो यानि आप इसको 6 पत्यों का भी बना कर कम्प्लीट कर सकते हैं तो size छोटा हो जाएगा flower का बड़ा आप जितना करना चाहे उतन किरोशिया बनाएंगे तो देखे एक तो हमने तीन की chain लिए एक बनाएं योगए दो तीन तो इसी तरह से जो है डबल किरोशिया मैं यहाँ पर 16 ताइम यानि 16 बार बनाऊंगी क्योंकि मैंने 8 पत्यों का flower बनाया है और हमारी जो है दो chain यूज होगी एक पत्ति को बनाने के लिए तो यही measurement रहेगा यानि जितनी भी पत्तियों का flower बनाना चाहते हैं उससे double आपको यह chain बनानी होगी दस पत्तियों के लिए आपको बारा बार तो इसी तरह से जो है आप अपना first round बना कर complete करें तो यहाँ पर देखे इस तरह से मैंने 10 बार डबल किरोशिया मैंने साइज के लिए आप यहाँ पर जो है इस तरह से बारा बार डबल किरोशिया बनाए और बड़े साइज के लिए जितनी भी पत्तियों का बनाना चाहते हैं उससे double आपको यह डबल किरोशिया बनाना है तो measurement यह रहेगा तरीका हर किसी साइज में फ्लावर को बनाने का तो इसलिए कोई दिकत नहीं आएगी तो यहाँ पर देखिए लास्ट चेन बनाने के बाद जो हमारी यहाँ पर फर्स चेन हमने बनाई है उसकी थर्ड चेन में हम स्लिम स्टिस से इसको connect करेंगे एक दो तीन तीन की यहाँ पर देखिए हमने चेन ली है और यहाँ पर जिस चे डबल जो है यहाँ पर चेन ली है और इसको बनाने के बाद वापिस यहाँ पर एक दो तीन तीन की चेन लेंगे फिर यहाँ पर देखिए आगे वाली चेन को इसकीप करेंगे और नेक्स चेन के अंदर connect करते वे डबल की रोश्या बनाएंगे तो आपको जो है यह सेकिंड इसी तरह से बनाना है एक चेन को इसकीप करना है नेक्स चेन में जो है connect करते वे डबल की रोश्या बनाना है और डबल की रोश्या बनाने के वापिस यहाँ पर एक दो तीन तीन की चेन लेंगे फिर नेक्स चेन को इसकीप करेंगे और उससे आगे वाली चेन में connect करते वे double किरोशया बनाते हुए second round बनाकर complete करें यहाँ पर देखे जितनी आप जो है chain लेंगे उसके इसाब से आपके उतने ये loop आएंगे हमने 6 पत्यों का ये flower बनाकर दिखा रही हुए आपको तो यहाँ पर हमारे 6 लूप आएं है इस तरह से और इसके इंदर मैंने 8 पत्यों का बनाया था तो हमारे 8 लूप आए थे तो यहाँ पर देखे इसको बनाने के बाद हम क्या करेंगे जो हमने first chain देखे हमारी इस तरह से बनाई है यहाँ पर center में से धागे को निकालेंगे slim stitch से connect करेंगे और एक दो और यह तीन तीन की chain लेंगे और यहाँ पर जो है पांच बार डबल की रोशिया बनाएंगे तो एक तो हमारी तीन की chain हो गई दो तीन चार और यह पांच बार देखे है एक ही chain के अंदर हमने 5 बार डबल की रोशिया बनाएंगे और इसी chain में जहाँ पर हमने 5 बार डबल की रोशिया बनाएंगे वही पर एक बार दुबारा से इस तरह से single की रोशिय से connect करेंगे धागे को लेंगे और जो next chain है हमारी उसके अंदर फिर इसी तरह से 5 बार डबल किरोशिया बनाएंगे 1 2 3 4 और ये 5 पांच बार बनाया एक की चेन लेंगे और जहाँ पर चिस चेन में हम बना रहे हैं वहाँ पर सिंगल किरोशिय से कनेक करेंगे और धागे को लेते फिर नेक्स चेन में इसी तरह से 5 पांच बार डबल किरोशिया बनाएंगे तो आप अपना 3rd राउंड जो है इसी तरह से बनाकर कम्प्लीट करें यहाँ पर देगे फ्लावर का हमारा जो है इस तरह से 1st पार्ट जो है स्लिम स्टिस से इसको कनेक करेंगे और धागे को थोड़ा सा इस तरह से बढ़ा करेंगे और नीचे से देखें यहीं से जहां पर हमने कनेक किया वहीं पर नीचे से किरोशिय को इस तरह से डालेंगे और इस धागे को जो है नीचे की तरफ इस तरह से निकाल लेंगे देखे नीचे की तरफ हमने निकाल लिया है और यह हमने इसलिए निकाला है आपको देखे किलियर नजर आ रहे होंगी जो हमारी छे चेन थी यहाँ पर यह देखे छे चेन आपको यहाँ पर पीछे नजर आ गई होगी तो धागे को यहां पर देगे इस तरह से लेंगे एक दो टीन- пожалуйста अब हम चार की चैन गेंगे इस ढरेंगे और स्टार्टिक में हमने तीन-स टीन-स ली थी और सेकिड वाली जो है लेयर के अंदर हम चार की चैन लेंगे और जो आगे वाली देखिए यह वाली चैन ह CONNECT कर जाएंगी एक दो टीन चार की चेन लेंगे आगे उलीष के सींगल के S conventions करते जाएंगे तो आप्स हमारे पास जो है इस तरह के छे लूप तयार हो जाएंगे और ये जो हैं छे पत्म छोटा फॉलावर है जितनी पत्स को बनाओ yoy बड़ा होता जाएगा यानि 8 का बनाएंगे थोड़ा और साइज बढ़ जाएगा 10 का बनाएंगे तो और बड़ा बन जाएगा तो जैसी ड्रैस आप उसके according बना ले तो वापिस से अपनी चेन इसी तरह से बनाकर इस फ्लावर में कंप्लीट करें यहां पर देखे हमारे पीछे की तरह भी छे लूप वापिस से इस तरह से तयार हो चुके हैं और अब हम क्या करेंगे, जो हमारी first chain देखे हमने बनाई थी, वहाँ पर दुबारा से इसको single की रोशिय से connect करेंगे, तरीका वही रहेगा पत्ती को बनाने का, एक, दो, तीन, तीन की chain लेंगे, बस थोड़ा सा change किया होगा, first round में हमने 5-5 बार double की रोशिया बनाया है, second round के अंदर हम जो है, 6 बार बनाएंगे, तो एक तो हमने 3 की chain ली, एक हमने बनाया, 2, 3, 4, 5, और ये 6, देखे, 6 बार double की रोशिया बनाया, एक की chain लेंगे, फिर उसी chain में single की रोशिय से connect करेंगे, जैसा मैंने आपको बताए, starting में बनाया, same वैसे ही बनाएंगे, connect करने के बा हमारी एक increase हो जाएगी, तो जिसकी वज़ा से जो है, हमारा देखे, कितना खुबसूरत सा जो है, ये double layer का जो है, फ्लावर बनकर complete हुआ है, बहुत ही प्यार, बहुत ही खुबसूरत जो है, ये लगता है, इसको बनाने के बादेखे, आपको करना क्या है, यहां पर इस तर के अंदर वीडियो अपलोड है, 0-10 नंबर तक और 12 नंबर से बड़ा कोई भी साइज हो, कैसे बनाना आपको बना लेना है, उसके अंदर देखे, इस तरह से हमारी कलिया आती है, यहां पर देखे, मैं आपको इसमें दिखा देती हूँ, वाइट में, तो इस तरह की कलिया आएंगी, तो एक के अंदर तो हमने फ्लावर वर्क किया है, और एक वाली लेयर के अंदर, जो सेंटर वाली यह लेयर है, इसके अंदर हमने किया है, स्टोन वर्क, तो मैंने इस तरह से स्किप करते हूँ, यानि एक में लगाया, एक को स्किप किया, एक में फ्लावर वर्क अंदर की chain है देखे वहां से धागे को निकालेंगे और बापिस इस तरह से नीचे डालते वे आपको जो है इसके अंदर stitch करना है और stitch कैसे करना है मैंने आपको कई बर बताया हुआ है और मैंने center में लगाया है इसके अंदर एक पर बाकि आप चाहें तो कोई भी stone भी लगा स सकते हैं यहां पर देखें इस तरह से यह काफी बड़ा पर है और स्मोल साइज ने कमार्किट में मिलते हैं में ह्रास myself मिलते हैं तो देखें एक तरह से मैं डाला है दूसरी साइज से रनाव हमें सेंटर में इस तब कर्टr के साध wsz ली épisode kao combination जो है बहुत ही खुबसूरत निकल कर आया dress का तो आप अपनी पसंद से किसी भी color में बना सकते हैं हर color के अंदर ये dress flower के साथ जो है बहुत खुबसूरत बन कर आने वाली है तो यहाँ पर देखे इस तरह से हमने इसके अंदर इसको stitch करके dress को complete किया है तो यहाँ पर देखे इस dress के अंदर मैंने यह वाली attachment यूज करी है आप अपनी पसंद की कोई भी जो है यूज कर सकते हैं तो यहाँ पर जैसे मैंने का एक पार मैंने flower लगाया है और एक मैंने यह attachment लगाई है और कई बार जो है इस तरह का question भी रहता है कि मैं हमें नहीं मिलती है इस तरह की attachment तो आपकी जो है सुवीधा के लिए मैंने किनारी बजार का भी shopping hall आपके साथ share किया है जिससे आप घर बैठे जो है यह सारी आपको भेज देंगे तो यह देखें इस तरह से और एक मैंने इस टॉन में आगे की तरफ लगाया है जिसकी वज़ा से आप देख सकते हैं ड्रेस का लुक कितना प्यारा आया है चोली के उपर भी जो है मैंने एक छोटा वाला स्टोन लगाया है और एक जो मैंने ड्रेस में बड़ा वाला फ्लावर वाला लगाया है यह लगाया है और लास्ट में यह जो आपको नजर आता है यहां पर जो है मैं सिर्फ एक ही लगाती हूं क्योंकि यह बैक साइड में जाएगा एक तो और दूसरा हम जो है जब आप घेरा बनाएंगे देखेंगे कि हमने जो है इसको बड़े साइज में दस नंबर की जो हमारी लाइन थी तेंध नंबर की वहां से कनेक किया है तो यह पार हमारा थोड़ा सा छोटा भी हो जाता है तो यहां पर मैं सिर्फ एक से दो स्टोन ही कनेक करती उंपिछे की तरफ और देखे कितनी खुबसूरत जो है हमारी लड़ो कोपाल की ड्रेस बनकर complete हो चुकी है, मुझे उम्मीद है ये color combination और design जो हमने बनाया है, flower work किया है इसके अंदर, जितनी भी मैं dresses आपको दिखा रही हूँ, flower pattern में है, stone work में है, लेकिन सारे flower different है, बिलकुल अलग-अलग तरीकी स बनाई है, मैंने आपके साथ video लगातार, share हो रही है, तो आप देख पा रहे हो, कितना खुबसूरत जो है look आ रहा है, color combination भी बहुत प्यारा है, camera शायद इस color को ठीक से catch नहीं कर पा रहा है, लेकिन बहुत प्यारी dress है, purple और off-white combination है, आप खुदी imagine कर सकते हैं, कितना प्या पारा combination है, वीडियो अच्छी लगे तो like जरूर करना और comment करके मुझे जरूर बताना कि आपको लड़ू को पाल की dress हमने बनाई है, यह design हमने बनाया इसके अंदर, color combination जो लिया है, यह कैसा लगा, अच्छा लगा या नहीं लगा, और वीडियो आगे share भी क्या करें, ताकि और लोग भी जो है, जिनके बस बड़े-बड़े size के लड़ू को पाल जी है, यह अपने लड़ू को पाल के लिए किसी भी size में, जैसा आप इस dress को बना सकते हैं, तो अपने लड़ू को पाल के लिए इस तरह के खुबसूरा design बना कर complete कर सके, चैनल को subscribe कर लेना, bell icon को press कर लेना, ताकि जैसे ही मैं कोई नया design लेकर आओं तो उसका notification आपको उसी समय पर मिल सके, तो मिलेंगे आने वाली next वीडियो में, तब तक के लिए, राधे-राधे, जैश्री कृष्णा,